How to change the state of mind and how to change the state of mind जब मैं कहता हूं तो इस स्टेट ऑफ माइंड को नहीं चेंज करने से आपको क्या नुकसान हो रहा होता है। हो सकता है आपका रिलेशनशिप सफ़र कर रहा हो, या आप बिजनेस में बहुत लॉस खा रहे हो, या बिजनेस स्टक हो गया हो, आगे नहीं ग्रो हो रहा हो, या हो सकता है कि आपके अंदर कोई ऐसा फियर है जिसकी वजह से आपकी हेल्थ बहुत सफ़र कर रही हो। आज मैं आपको एग्जाम्पल्स के साथ में इसको समझाऊंगा how to change your state. State आपकी बनती बहुत दिनों में है, लेकिन वो चेंज कभी भी हो सकती है। देखिए, जब भी हम माइंड की कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो हमारी फाइव सेंसेस एक perception बनाती है और उस perception से आपका अभी का स्टेट बना। जैसे फॉर एग्जांपल एक पिक्चर थी, पति पत्नी और वो, तो वो कौन था? तो पति पत्नी के बीच में उस वो ने बहुत प्रॉब्लम किया। तो उस पिक्चर में वो राजपाल यादव होते हैं हीरो, और वो ये समझते हैं कि उनकी पत्नी उनको प्यार नहीं करती और वो उनको छोड़ना चाहती है, और बल्कि एक दूसरा पर्सन है जिसको वो प्यार करती है। अब उस अपनी वाइफ को वो पीछा करते हैं, चेज करते हैं कि ये कहाँ जाती है। और फिर जैसे ही वो देखते हैं कि एक वकील का उनको ऑफिस नज़र आया तो कहते हैं ठीक है, समझ गया, बिल्कुल वो तो आ, मेरे से डिवोर्स करना चाहती है। हकीकत ये होती है कि उनको कुछ आ, जो लेडीज़ की दिक्कत होती है वो प्रॉब्लम होती है और वो गायनेकोलॉजिस्ट के पास जा रही होती है। लेकिन इस perception ने उनकी लाइफ को तबाह कर दिया, परेशान कर दिया। फिर जब तक वो हकीकत सामने आती है तब तक बहुत लॉस हो चुका होता है। अब इसको एक स्पोर्ट्समैन की लाइफ में वो जो perception है वो क्या होता है, उनकी जो प्रोग्रामिंग क्या होती है। अगर वो दो तीन बार किसी बॉलर पे आउट हो गए, दो तीन बार अगर वो जीरो पे आउट हो गए, तो उनका perception बन जाता है कि मैं आउट ऑफ फॉर्म हूं, मेरे से ये बॉलर खेला नहीं जाता, मेरे रन नहीं बनेंगे। और ये जो बिलीफ बन जाता है उनका, ये उनको सफर कराता है। मैंने बहुत सारे क्रिकेटर्स के ये बिलीफ तोड़े, ये स्टेट तोड़ा, और उसके बाद मैंने देखा कि उन्होंने लाइफ टाइम अपना बेस्ट अचीव किया। एक अंडर 16 लड़का था मिस्टर राव, जब मैंने उनके साथ ही एक्सरसाइज की तो उन्होंने 200 रन बनाए वनडे मैच में। और एक और बहुत उदीयमान क्रिकेटर है फरीदाबाद से, जब उनके साथ मैंने ये एक्सरसाइज की तो वो देश के नंबर वन स्कोरर बने।
आइए मैं आपको वो एग्जाम्पल बताता हूं जिसकी वजह से वो नंबर वन बने और किस तरह वो स्टेट मैंने उनको ब्रेक किया। पहले वो स्टेट जानिए कि जिसमें अभी है कि अगर वो रोप के उधर जाएंगे तो उनको डर लगेगा, आउट हो जाएंगे, उनको वो बॉल डालेगा तो वो बोल्ड हो जाएंगे, उनसे विकेट चली जाएगी, रन नहीं बनेंगे। तो उनको बोलिए जो भी आपका स्टेट है उसको देखिए, बॉलर आ रहा है तो आप उसको बहुत अच्छे से खेल रहे हैं, you are making 10 run, 20, 30, 40, 50, 100, 200, इस तरह से मेंटली उनको करते हुए देखिए। इसी तरह बिजनेस आपका स्टक है तो आंख बंद करके देखिए कि बिजनेस आपका किस तरह से ग्रो कर रहा है और क्या एक्टिविटीज कर रहे हैं ताकि आप बिजनेस में you are you are making big money. तो इस तरह से आप उस स्टेट को चेंज करते हैं। अगर आप बीमार हैं तो आप अपनी वेलनेस की इमेज बनाइए, ये बीमारी के बिलीफ्स को तोड़िए और अपने हेल्थ के, अपने वेलनेस के वो इमेज क्रिएट करिए कि जहां पर आप मॉर्निंग उठते हैं अपने रिचुअल्स को बदलिए, अपने आप को हेल्दी होते हुए देखिए, where you have become absolutely healthy. और इमेजिन करिए आपके इमेजिनेशन में वो बीमारी भी चली गई और आप एक न्यू हेल्दी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। अल्टीमेटली इसका सीक्रेट मैं आपको वन टू थ्री में बताऊं तो नंबर वन, स्टेट तब चेंज होगा when you change your physiology. अगर ऐसे गिरी हुई है तो ऐसे करिए, ये रिसोर्सफुल स्टेट है। फिजियोलॉजी चेंज करिए। एक पर्सन जो खुश है वो दुखी नहीं हो सकता, जो दुखी है वो कैसे खुश होगा। फिजियोलॉजी चेंज करिए, न्यूरोलॉजी चेंज करिए। न्यूरोलॉजी मीन्स यहां पर जो चल रहा है उस सोच को बदल डालिए। न्यूरोलॉजी आपकी सोच, जो थॉट्स आ रहे हैं उनको बदल दीजिए। बदलने का मतलब क्या है, अगर आप बीमार लग रहे हैं तो अपने आप को वेलनेस को एंजॉय करते हुए देखिए, वो इमेजेस बनाइए वेलनेस की। And number three, consciousness. Consciousness जो इन दोनों को रन करती है, फिजियोलॉजी और न्यूरोलॉजी, बॉडी और माइंड को रन करती है, वो दैट इज योर कॉन्शियसनेस. इसके लिए आप कभी भी एकांत बैठे, अपने सुपर कॉन्शियस से, आप, आपकी जो हायर कॉन्शियसनेस है उसे कनेक्ट करिए, क्योंकि वो जो थॉट्स है वहीं से आते हैं। और इसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, चैंटिंग कर सकते हैं, टेम्पल जा सकते हैं, जिसमें भी आपका बिलीफ है वहां पे जा सकते हैं। आपकी एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी, आपकी फिजियोलॉजी चेंज होगी, न्यूरोलॉजी चेंज होगी। और आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्राम का ओरिजिन क्या है, इसकी कैसे पता चले कि आपकी जो सब मॉडलिटीज है वो दुखी वाली है कि खुश वाली है, आपको कोई चीज़ ऐसी तो नहीं पड़ी जो आपको एंकर हो चुकी है, जैसे आप उसको देखते हैं सोचते हैं बॉडी सफ़र करती है। साइकोसोमा क्या होता है, ये सोचता है और ये बॉडी सफ़र करती है। जैसे ही कोई नेगेटिव थॉट आया, किसी का फोन कॉल आया, कोई ख्याल गलत आया और ये आपकी सफ़र करने लगते है। हो, हो सकता है पैल्पिटेशन आ जाए, हो सकता है नींद उड़ जाए, हो सकता है डर के कारण बॉडी कुछ अलग से बिहेव करने लगे। तो दोस्तों, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, न्यूरो साइंस को सीखिए, इसको प्रैक्टिस करिए और आप अपने जीवन में अद्भुत चमत्कारिक ट्रांसफॉर्मेशन ला सकते हैं। और अगले वीडियो में आपको मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।